हे व्हाट्सअप भाई लोग, क्या हाल चाल, सब कुशल मंगल तो है। तो जी मैं लेकर आ चुका हूँ फिर से आपके लिए bot Survival Series, क्योंकि अपने पास और कोई काम ही नहीं है ब्रो। गेम खेलेंगे, मजानी लाइफ जीवेंगे। तो गाइज इस वाले एपिसोड में बेसिकली मैं क्या करने वाला हूँ वो तो गाइज मैंने सोच लिया मैं क्या करूँगा। देखो गाइज मैं ना अपने वर्ल्ड के अंदर काफ़ी बिल्ड्स वगैरह, फार्म वगैरह बनाता रहता हूँ, और उन सभी बिल्ड्स को बनाने के लिए हमको चाहिए होते हैं बिल्डिंग ब्लॉक। और गाइज मैं ज़्यादातर बिल्डिंग ब्लॉक में क्या यूज करता हूँ, या तो गाइज मैं डीप स्लेट यूज कर लेता हूँ, या guys stone, cobble stone, smooth stone वगैरह। और इनके अलावा कभी-कभी हम वुड भी यूज कर लेते हैं। बेसिकली गाइज ये सब ना बिल्डिंग ब्लॉक के अंदर आते हैं, और गाइज बिल्डिंग ब्लॉक से हम बनाते हैं बिल्ड। लेकिन गाइज आज हम जो फार्म बनाने वाले हैं वो गाइज बिल्डिंग ब्लॉक का ही फार्म होगा। तो कैसा लगा मेरा प्लान, मस्त है ना? हम बिल्डिंग ब्लॉक से फार्म बनाते हैं, लेकिन आज फार्म ही बिल्डिंग ब्लॉक का बनाएंगे। और गाइज कौन से वाले बिल्डिंग ब्लॉक का फार्म बनाएंगे, वो है पर्पल ब्लॉक। और जिन लोगों को नहीं पता पर्पल ब्लॉक कौन सा होता है उनको बता दूं, पर्पल ब्लॉक वो गुलाबी वाला सा ब्लॉक होता है जिससे एंड सिटी बनी होती है। गाइज आज ना मैं उसी का फार्म बनाऊंगा, मतलब गाइज ब्लॉक का फार्म तो नहीं बनता, कोरस फ्रूट का फार्म बनाऊंगा। ये देखो मेरे पास ऑलरेडी थोड़े बहुत पर्पल ब्लॉक, कोरस फ्रूट और ये एंड सिटी के ब्लॉक है तो, लेकिन गाइज ये काफ़ी कम पड़ेंगे हमको ना। गाइज फार्म बनाने के लिए, आगे के बिल्ड्स वगैरह बनाने के लिए काफ़ी सारे चाहिए। तो उसके लिए आज मैं एक कोरस फ्रूट फार्म बना ही लेता हूँ। बाद में इन कोरस फ्रूट जो भी फार्म से मिलेंगे उनको ना पकाकर मैं पर्पल ब्लॉक बना दूंगा, क्योंकि गाइज पकाकर उनसे हम पर्पल ब्लॉक एंड लाइट वगैरह बना सकते हैं। तो अभी मेरे पास फार्म बनाने के लिए ऑलमोस्ट सारे आइटम तो हैं, लेकिन गाइज अभी ना मुझको एंड वर्ल्ड में जाना पड़ेगा। उधर से गाइज मैं सोच रहा हूँ ना थोड़े बहुत एंड ब्लॉक कलेक्ट करके ले आऊँ, उन्हीं से अपने फार्म को बनाऊंगा। तो चलो फिर से एक बार कदम रखते हैं अपने एंड वर्ल्ड के अंदर और मचाते हैं तबाही। वैसे तबाही तो अभी मैं क्या ही मचाऊंगा, मुझे तो बस ब्लॉक कलेक्ट करने हैं। और मैं एंड वर्ल्ड में जा रहा हूं तो गाइज अपनी गुट्टी लेनी तो बनती है, अपनी गुट्टी भी खत्म हो ली है, कोई नहीं चलो और बना लूँगा। मैंने जितनी भी बनाई थी वो ऑलमोस्ट ख़त्म ही हो गई। और गाइज आपको ना एक बात और बतानी थी कि आज ना मेरी थोड़ी सी तबीयत डाउन है, क्योंकि गाइज कल रात ना मुझे बुखार, खांसी, जुकाम सब ने आके ना I love you बोल दिया। अभी गाइज मुझसे ना इनका प्यार मोहब्बत संभाला नहीं जा रहा। एलेक्स बोलती तो काम भी बनता, और अपना डॉक्टर भी बोल रहा था कि तुझे दो तीन दिन रेस्ट करना है, लेकिन गाइज अगर मैं रेस्ट मतलब आराम करने पे आ गया फिर गाइज अपने अंडरवर्ल्ड को कौन संभालेगा। और इसी के साथ ना अभी गाइज मैंने ना ये डिसाइड कर लिया, जब मैंने इस वर्ल्ड को क्रिएट किया था ना तब इसका कोई नाम नहीं रखा था, मैंने 1.20 ही रख दिया। लेकिन गाइज अभी ना मेरे मन में एक आइडिया आ गया कि इसका नाम मुझको क्या रखना है। इस वर्ल्ड का नाम होगा अंडरवर्ल्ड। जो जो मेरी इस बात से सहमत है वो हाथ ऊपर करें, ठीक है। अभी फोकस करते हैं अपने गेम पर। और ये मैं किधर फेंक दिया इस एंड सिटी के गेट ने। एक तो गाइज मैंने ना इतने एंडर ड्रैगन को मारकर एंड सिटी के गेट खोल लिए हैं कि गाइज मुझे पता नहीं है कि कौन सा एंड सिटी का गेट मुझे कहाँ पर फेंक देता है। इस वाले गेट ने इधर फेंक दिया। अभी गाइज मुझे ना सबसे पहले तो इधर एक चीज़ फाइंड करनी है। अगर इधर मुझे ना कोई एंड सिटी मिल जाए तो गाइज मेरा ना आधे से ज़्यादा काम बन जाए, क्योंकि फार्म बनाने के लिए ना मुझको थोड़े से पर्पल ब्लॉक भी चाहिए थे। अगर इधर कोई एंड सिटी मिल जाए ना तो उसी में से तोड़ लूंगा गाइज, अपना ना आधे से ज़्यादा काम तो हो जाएगा, मुझे कोरस फ्रूट कलेक्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन जितने खराब नसीब अपने हैं ना, मुझे तो लगता नहीं है कि इधर कोई एंड सिटी है भी या नहीं। गाइज इधर कोई भी एंड सिटी नहीं है। चलो गाइज कोई नहीं, अभी क्या करेंगे, मैं ना इधर से कोरस फ्रूट के मतलब इन कोरस फ्रूट को ही कलेक्ट कर लूँगा, इनसे भी अपने ब्लॉक बन जाएंगे।
और इस कोरस फ्रूट के ट्री को तोड़ने से पहले सबसे पहले तो मुझे इस कोरस फ्रूट के ये फ्लावर से कलेक्ट कर लेने हैं, क्योंकि इन्हीं से हम अपने फार्म के अंदर कोरस फ्रूट के ट्री भी ग्रो कर पाएंगे। इनके बिना तो अपना फार्म बन ही नहीं सकता। अपना फार्म बन भी कैसे जाएगा? हमको बनाना है पर्पल ब्लॉक का फार्म, और पर्पल ब्लॉक बनाने के लिए चाहिए होते हैं कोरस फ्रूट, और कोरस फ्रूट का ट्री ग्रो करने के लिए हमको चाहिए कोरस फ्रूट के फ्लावर, और फ्लावर इधर है ही तो अपना काम बन जाई। और इन फ्लावर को तोड़ने के बाद इसके पेड़ को भी तोड़ लेने का, जिससे अपने कोरस फ्रूट भी आ जाई। चलो इसी बात पर ना आपको एक माइनक्राफ्ट की सच्ची कहानी सुनाता हूँ। आपको पता ही है एंड वर्ल्ड में एंडरमैन इधर उधर क्यों घूमता फिरता रहता है, वो भी अकेला एकदम सुनसान। मैं बताता हूँ, इसको ना माइनक्राफ्ट वालों ने बर्खास्त कर दिया था और इसको ना काले आसमान की सजा दे दी थी। और माइनक्राफ्ट का काला आसमान होता है ये वॉइड, मतलब कि ये एंड वर्ल्ड। पहले ये एंडरमैन भी ओवर वर्ल्ड में ही रहते थे, लेकिन इनको ना सजा के तौर पर एंड वर्ल्ड में छोड़ दिया। और गई जिनको ये सजा क्यों मिली पता है? क्योंकि इसने ना बिच को छेड़ दिया था। एंडरमैन ने बिच से जाकर बोला मुझसे सेटिंग कर ले, लेकिन इस बात से बिच हो गई नाराज और बिच ने जहर की बोतल उठाई और इसकी गर्दन पर देकर मारी। आप देखोगे भी गई जिसकी गर्दन नहीं होती। और साथ ही बिच ने एंडरमैन के ऊपर केस भी कर दिया था। तब माइनक्राफ्ट वालों ने एंडरमैन को इधर एंड वर्ल्ड में फेंक दिया। लेकिन गाइस कुछ एंडरमैन नेदर वर्ल्ड और ओवर वर्ल्ड में भी रह गए थे, अगर आपने देखा हो तो। वो आज भी ओवर वर्ल्ड में हाजिरी लगाने जाते हैं। तो यही सारी कहानी है। अगर आपको मेरी बात पे यकीन ना हो तो ये कहानी माइनक्राफ्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी है, उधर आप देख लेना। बाकी तो गाइस अभी ना मैंने सारा माल ताम जमाम कलेक्ट कर लिया है। गाइस मैंने काफ़ी सारे एंड ब्लॉक कलेक्ट कर लिए हैं अपने फार्म को बनाने के लिए, कोरस फ्रूट भी और कोरस फ्रूट के फ्लावर भी। तो उम्मीद है इतने से अपना फार्म बन जाएगा, क्योंकि गाइस मुझे ना काफ़ी बड़ा फार्म बनाना है। बाकी गाइस अगर ये आइटम कम भी पड़े तो इधर वापस से आ जाएंगे, कोई घाटे वाली कंपनी में घाटा तो आ नहीं जाएगा इधर आने में। तो चलो अभी जैसे मुंह उठाकर इधर चले आए थे वैसे ही मुंह उठाकर इधर से चलते भी है, क्योंकि अभी अपना आगे का काम भी करना है ओवर वर्ल्ड में जाकर। और आपको पता है मैं इधर से कैसे जाऊँगा, शक्तिमान शक्तिमान शक्ति शक्ति शक्तिमान। देखा यही है मेरी शक्तियाँ, कैसे एक छलांग में डायरेक्ट ओवर वर्ल्ड में आ गया बिना वीडियो को बीच से कट करे। चलो छोड़ो, मेरा तो कोई जवाब ही नहीं। फिलहाल तो मैं अपना काम कर लेता हूँ। मैं एंड वर्ल्ड से जितने भी कोरस फ्रूट लाया हूँ ना, इनको सुपर स्मेल्टर में डालकर पका लेता हूँ, जिससे गाइस मैं इनके ना पर पर पर, पर मतलब जो भी पर्पर ब्लॉक बोलते हैं वो बना लूँगा। थारो भाई है यूपी को देसी लौंडा, थारो भाई तो नू बोलेगा गुलाबी डिब्बा बना लूँ। क्यों भाई लौंडो, ठीक कह रहा हूँ ना मैं? अगर ठीक नहीं कह रहा हूँ तो बता देना, मेरे अंडरवर्ल्ड के कुछ गुंडे भी हैं। तो बाकी तो कहीं जब ना अपना काम भी हो चुका है, मैंने ना सारे पर्पर ब्लॉक मतलब कोरस फ्रूट पका लिए हैं और इनसे ना पर्पर ब्लॉक बना लिए हैं। तो चलो अभी हम अपना फार्म बना सकते हैं। वैसे तो गाइस इस फार्म को बनाने में कुछ भी नहीं है, काफ़ी ईजी सा फार्म है, लेकिन गाइस काफ़ी बड़ा फार्म है तो गाइस जिसको बनाने के लिए ना मुझको काफ़ी बड़ी जगह भी चाहिए होगी। और अभी इतनी बड़ी जगह हमको कहाँ पर मिलेगी गाइस, जिसको बनाने के लिए ना एक अच्छी सी साफ सी जगह ढूंढनी पड़ेगी। मैं सोच रहा हूँ गाइस जिसको ना ओशियन के अंदर बना दूँ, लेकिन यार ओशियन के अंदर ना एक गड़बड़ हो जाएगी। मैंने एक्सोलोटल फार्म बना दिया तो बिना मतलब में ना अपना गेम लैग होगा। तो गाइस ओशियन की टाल मारते हैं गाइस। इधर गाइस मैं गोल्ड फार्म के पास भी बना लेता हूँ गाइस। इधर एक साफ सी जगह तो ये पड़ी ना गाइस, इधर ही बना डालता हूँ, कोई दिक्कत वाली परेशानी वाली बात ही नहीं है। हम बात सुन मैडम, कंपनी की तरफ से सब कुछ ओके है, क्यों गई है ना, ऐसी बात है ना। और मैं एलेक्स की बात कर रहा था, वैसे मैं सोच रहा था कि मैं इधर फार्म बनाता और एलेक्स इधर मेरी मदद करती तो कितना अच्छा होता, मतलब मैं इधर काम करने में लगा रहता और वो घर से ना मेरे लिए रोटी बना कर लाती। अभी तो पता नहीं कहाँ पर गोल्डन एप्पल बना रही होगी। बाकी तो गाइस अभी ना मैंने अपने इस कोरस फ्रूट के फार्म को मतलब पर्पल ब्लॉक के फार्म को बनाना स्टार्ट कर दिया। और गाइस जिसको बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान है, काफ़ी ज़्यादा ईजी है। वैसे तो आप देखकर ही समझ जाओगे, ट्यूटोरियल देने की कोई ज़रूरत नहीं है। फिर भी गाइस अगर आपको इसको बनाना हो ना अपने वर्ल्ड में भी अगर ये वाले ब्लॉक चाहिए हो तो गाइस मैं ना इस फार्म के ट्यूटोरियल की वीडियो की लिंक ना अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप इसको देख कर बना लेना। फिर भी मैं ना आपको थोड़ा थोड़ा सा समझा कर चलता हूँ। देखो गाइस हमको ना एक चेस्ट प्लेस कर कर या डबल चेस्ट, मतलब आपको जितनी भी चेस्ट प्लेस करनी है ना उतनी चेस्ट लगाकर उनके पीछे ना एक हॉपर की लेयर लगा देनी है। और आप इस हॉपर की लेयर में जितने ज़्यादा हॉपर्स लगाओगे आपका फार्म उतना ही ज़्यादा बड़ा बनेगा। मैंने सिंपली 32 हॉपर लगाए हैं, मुझको इतना बड़ा फार्म ही बनाना है। अभी इन सभी हॉपर्स के पीछे हमको 8-8 ब्लॉक लगाकर इन सभी हॉपर्स के पीछे ना हमको एंड ब्लॉक का एक प्लेटफॉर्म बना लेना है। और गाइस हमको ना एंड ब्लॉक ही लगाने हैं क्योंकि कोरस फ्रूट ना एंड ब्लॉक के ऊपर ही ग्रो होते हैं। बेसिकली अभी तो मैं इस फार्म का पहला वाला प्लेटफॉर्म यानी कि पहली वाली लेयर ही बना रहा हूँ। तो अभी गाइस मुझको सभी हॉपर्स के पीछे 8-8 ब्लॉक लगाकर एक लेयर या गाइस इस नीचे वाले प्लेटफॉर्म को कंप्लीट कर लेना है। अगर गाइस आपको 8-8 ब्लॉक नहीं लगाने तो आप 8-8 ब्लॉक भी लगा सकते हो, आपकी मर्जी है, आप कुछ भी लगा सकते हो। अगर आपको 8 ब्लॉक लगाने तो आप 8 लगा लेना, अगर आपको 8 ब्लॉक लगाने हो तो आप 8 ब्लॉक लगा लेना। ठीक है गाइस, अभी अपने फार्म की नीचे वाली मतलब एक प्लेटफॉर्म या एक लेयर कंप्लीट हो चुकी है। अभी गाइस इसी तरीके से ना हमको इस फार्म के ऊपर की तरफ एक ब्लॉक हाइट पर ना मल्टीपल लेयर चला चढ़ाती जानी है। तो हमको सबसे पहले तो इस नीचे वाले प्लेटफॉर्म यानी कि इस नीचे वाली लेयर के साइड में एक ब्लॉक हाइट पर एक लेयर और लगा देनी है इन एंड ब्लॉक से। अभी गाइस इस लेयर के पीछे ना हमको छः छः एंड ब्लॉक और लगाने हैं, जिससे ऐसा सेम प्लेटफॉर्म एक ब्लॉक हाइट पर इसके पीछे भी बन जाए जैसा हमने हॉपर्स के पीछे बनाया है। और गाइस इसी प्लेटफॉर्म मतलब इन्हीं प्लेटफॉर्म के ऊपर हम अपने कोरस फ्रूट को ग्रो करेंगे। लेकिन गाइज इन प्लेटफॉर्म को बनाते टाइम ना हमको ब्लॉक्स का खास ध्यान देना है। हमको गाइज नीचे वाले प्लेटफॉर्म यानी कि नीचे वाली लेयर में तो 8-8 ब्लॉक लगाने हैं, बाकी गाइज इसके ऊपर हमको आगे की तरफ जितनी भी लेयर बनानी है वो 7-7 ब्लॉक की बनेंगी, तभी गाइज हमारे फार्म के अंदर वाटर फ्लो बन पाएगा। तो ठीक है गाइज अभी अपने इस फार्म की दूसरी वाली लेयर भी बनकर रेडी हो चुकी है। अभी गाइज मुझको क्या करना है, इसी तरीके से गाइज इस फार्म के ऊपर की तरफ ऐसी ही सेम लेयर ऊपर की तरफ चढ़ाते जानी है। और अगर हम चाहें ना इस फार्म के अंदर जितनी चाहे उतनी लेयर्स बना सकते हैं गाइज, इनकी ना कोई लिमिट नहीं होती गाइज। हम ना इस फार्म को जितना बड़ा बनाना चाहते हैं गाइज हमको ना इस फार्म के अंदर उतनी ज़्यादा लेयर बना देनी है। वैसे मैं अपने इस फार्म के अंदर ज़्यादा लेयर नहीं बनाऊंगा, सिर्फ 7-8 लेयर ही बनाऊंगा, क्योंकि गाइज उससे ज़्यादा बनाने का कोई फ़ायदा भी नहीं है। पॉकेट एडिशन के अंदर दूर की चीज़ें रेंडर नहीं होती, तो गाइज दूर का फार्म अपना वर्क नहीं करेगा। और हाँ गाइज अभी ना एक आइडिया और आया मेरे माइंड में। देखो गाइज इन लेयर्स को मैं ऊपर की तरफ तो बनाता जा ही रहा हूँ। मैं क्या करता हूँ, साथ के साथ मैंने नीचे की जितनी भी लेयर्स बना दी है ना इनके ऊपर कोरस फ्रूट के फ्लावर गिरो करते जाता हूँ, जिससे गाइस जब तक मैं अपने इस फार्म को बनाऊंगा इसके अंदर ना कोरस फ्रूट के ट्री ग्रो हो जाएंगे, तभी तो मजा आएगा ना बीडू। क्यों बीडू?
एबिडू। चलो गाइज इसी बात पर ना एक शायरी याद आ गई, तो गाइज अर्ज कर देते हैं। तो अर्ज किया है कि हम अंडरवर्ल्ड के लौंडे हैं मैडम, कि हम अंडरवर्ल्ड के लौंडे हैं मैडम, और आप माइनक्राफ्ट की लौंडिया। वाह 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 वाह, क्या शायरी मारी है मैंने। चलो इसी बात पर ना तालियां हो जाए तो थोड़ी सी तालियां बजा दो जरा, वरना फिर एक शायरी आप सुना दो हिसाब बराबर। और अगर शायरी ना आती हो तो फिर एक और ऑफर है कि आप ना गाना भी सुना सकते हो। अगर कहीं आप चाहते हो कि मैं भी गाना सुनाऊँ तो लाइक करो। हाँ मैं देख रहा हूँ, जल्दी जल्दी से लाइक कर दो। चलो गाइज कर दिया लाइक, चलो ठीक है मैं भी गाना सुनाता हूँ।
अपनी तो ऐसे वैसे कट जाएगी, आपका क्या होगा जनाबे आली। ठीक है ना गाइस, मस्त सुर लगाता हूँ ना मैं एकदम।
या बेसुराई हूँ। वैसे गाइज आप ना देखना, एक दिन ना मैं बहुत बड़ा सिंगर भी बनूंगा। वैसे बहुत बड़ा बनूंगा ये तो नहीं पता, लेकिन हाँ गाइज सिंगर ज़रूर बनूंगा। मैंने ना काफ़ी सारे गाने लिखे भी हुए हैं गाइज, उन सबको बनाऊंगा। अभी बस मेरा थोड़ा सा यूट्यूब गिरो हो जाए। और गाइज एक वादा ना मैं आप लोगों से अभी करता हूँ, जब भी गाइज मेरे ना हंड्रेड के कंप्लीट होंगे ना उसके बाद गाइज मैं एक गाना ज़रूर बनाऊंगा। तो देख लो गाइज मस्त ऑफर है, जिन लोगों को भी गाना सुनना है ना वो सब्सक्राइब कर दो अगर नहीं किया हो तो, वरना शेयर कर देना, ये भी मस्त आइडिया है। बाकी तो यार अभी ना ये सब फालतू की बातें छोड़ो, अभी गाइज काम की बातें करते हैं। तो गाइज मैंने ना अपने फार्म की आठ लेयर तो बनाकर कंप्लीट कर ली हैं और गाइज उसके ऊपर ना कोरस फ्रूट के फ्लावर भी ग्रो कर दिए हैं। अभी ना मुझे इस फार्म का वाटर सिस्टम बनाना है, उसके लिए ना मैंने गाइज लास्ट वाली लेयर के आगे ना छः छः ब्लॉक आगे और एक्स्ट्रा लगा दिए पर्पल ब्लॉक से। इनके ऊपर ना मैं एक वाटर सिस्टम बना दूंगा। और ये देख लो साथ के साथ अपने कोरस फ्रूट के ट्री भी ग्रो होते जा रहे हैं, ये काफ़ी अच्छी बात है। जैसे ही अपना फार्म बनकर रेडी हो जाएगा ना मैं इन सबको कलेक्ट करके दिखाऊंगा। अभी भी अपना फार्म ऑलमोस्ट बनकर रेडी ही हो चुका है, बस थोड़ा बहुत काम और बचा है तो इसको भी कर लेता हूँ। सबसे पहले तो गाइज मुझे ना इस फार्म के चारों तरफ बॉर्डर बनाना है और इस बॉर्डर को बनाने के लिए ही तो मैं इन पर्पल के ब्लॉक को लाया था। इससे ना गाइज मैं बॉर्डर बनाऊंगा तो काफ़ी मस्त लगेगा। मुझे बस कुछ नहीं करना, ये जो प्लेटफॉर्म मैंने बनाए हैं ना इनके चारों तरफ मुझे ये पर्पल के ब्लॉक लगाते जाने हैं, क्योंकि गाइज इनके ऊपर ना मुझे बॉल बनानी पड़ेंगी। जब इस फार्म के अंदर से हम पानी पीछे से छोड़ेंगे ना तो वो फार्म से बाहर जा सकता है, इसलिए ना इनकी ना बॉल भी बनानी पड़ेंगी। और गाइज आपको इस वाले फार्म यानी कि गाइज इस डिज़ाइन की खासियत पता है गाइज, इस वाले डिज़ाइन से गाइज हम पता है माइनक्राफ्ट के कितने फार्म्स को बना सकते हैं। देखो कोरस फ्रूट का फार्म तो मैंने बना ही दिया गाइज, इसी सेम डिज़ाइन से हम क्रॉप फार्म भी बना सकते हैं, जिसके अंदर गाइज हम बीट, बीट रूट, कैरेट, पटेटो वगैरह वगैरह ग्रो कर सकते हैं। बस उसके लिए हमको एंड ब्लॉक की जगह डर्ट ब्लॉक लगाने पड़ेंगे, जिसके ऊपर हम अपनी क्रॉप्स ग्रो कर सके। और गाइज अगर इसी एंड ब्लॉक की जगह मैं गाइज सोल सैंड लगा दूँ तो गाइज हम उस सोल सैंड के ऊपर नेदर what grow कर सकते हैं, जिससे गाइज अपना नेदर what का भी फार्म बन जाएगा। और इस तरीके से किसी भी ब्लॉक से प्लेटफॉर्म बनाकर अगर उसके ऊपर मैं सैंड प्लेस कर दूँ तो गाइज उसके ऊपर मैं कैक्टस ग्रो कर सकता हूँ, जिससे अपना कैक्टस फार्म भी बन जाएगा। मतलब कि गाइज कहने का मतलब ये है कि ये वाला फार्म का जो डिजाइन है ना काफ़ी काम का है, नाम एक गाइज काम अनेक है इस वाले डिजाइन के। काफ़ी सारे फार्म्स हम इस डिजाइन से बना सकते हैं।
तो इसी बात पे बोलो bot महाराज की जय, bot the underworld don, bot the devil king, bot the पीरो, एकदम पीरो लौंडा जो कर देता है काम लेके एलेक्सवा का नाम, लेकिन एलेक्सवा खाती है भाव उसकी माँ की नाव, नाव जो पानी में डूब गई। इस बात पे एलेक्सवा लगी रोने क्योंकि उसकी माँ के चुर गए हीरे चांदी और सोने, लेकिन bot को पड़ाना कुछ फर्क, वो चला गया सोने। हाँ ठीक है, ये कर लेता हूँ मैं पहले, लेकिन पहले मुझे ना अपना काम करना है। अभी गाइज आगे का काम ये है कि गाइज मुझे ना इस फार्म के चारों तरफ बॉल बनानी है। और बोलते बोलते ना अभी मेरा गला भी ख़राब होने लगा है। वैसे ख़राब तो पहले से ही है, मेरे ना बहुत जोर की खांसी हुई पड़ी है। मैंने बताया भी था मेरे खांसी जुकाम बुखार सब कुछ एक साथ ही हो गया। चलो ये सब तो मैं देख लूँगा। अभी गाइज मुझको क्या करना है ना, इस फार्म के चारों तरफ गाइज दो ब्लॉक हाइट की ना गिलास ब्लॉक से बॉल बना देनी है। वैसे इस दीवार को बना तो हम किसी भी ब्लॉक से सकते हैं, लेकिन गाइज मैं ना गिलास ब्लॉक से ही बनाऊंगा क्योंकि गिलास ब्लॉक से ना हम फार्म को बाहर से भी देख सकते हैं और गिलास ब्लॉक होता भी काफ़ी मस्त है, तो मैं तो गिलास ब्लॉक से ही बनाऊंगा। चलो गाइज अभी ना अपनी बॉल भी बन चुकी है, मैंने चारों तरफ जो है गिलास ब्लॉक लगा दिए हैं। पीछे की साइड बाद में लगाऊंगा। अभी सबसे पहले तो मुझे फार्म के पीछे की तरफ रेड स्टोन सिस्टम बनाना है, जिससे गाइज हम एक वाटर सिस्टम बना सकें, तभी तो एक कोरस फ्रूट ऑटोमेटिक हार्वेस्ट होंगे। बेसिकली गाइज मुझे क्या करना है, मुझे ना इस लास्ट वाली लेयर के पीछे वाले ब्लॉक के ऊपर ना गाइज एक एक डिस्पेंसर लगाते जाना है। मतलब कि लास्ट वाली लेयर के सातवें ब्लॉक के आगे ना हमको एक एक डिस्पेंसर लगा देना है। इनके अंदर हम वाटर बकेट रखेंगे और इन सभी डिस्पेंसर को लगाने के बाद गाइज हमको ना इन सभी डिस्पेंसर को एक साथ रेड स्टोन से कनेक्ट करना होगा। सबसे पहले तो हमको इन सभी डिस्पेंसर के पीछे एक एक रेड स्टोन रिपीटर लगा देना है। अभी सारे रिपीटर तो लग चुके हैं अपने। अभी मुझको क्या करना है, इन सभी रिपीटर को ना एक एक रेड स्टोन डस्ट लगाकर इनको भी आपस में कनेक्ट करना है, ताकि ये सारे डिस्पेंसर एक साथ एक ही बटन से कनेक्ट हो सकें। गाइज हमको ना इसको एक ही बटन से कनेक्ट करना है, जिससे गाइज जैसे ही हम बटन दबाए तो अपनी ना सारी की सारी फसल ऑटोमेटिकली एकदम हार हार्वेस्ट हो जाए। तो देखो गाइज अभी डिस्पेंसर तो अपने सारे कनेक्ट हो गए। अभी गाइज हमको ना इन सारे डिस्पेंसर को किसी एक ही बटन से कनेक्ट करना होगा और हमको जो ये ऑन ऑफ का बटन लगाना है ना, ये गाइज हमारी मर्जी है, हम ना इस बटन को कहीं पर भी लगा सकते हैं, कोई फिक्स नहीं है कि हमको यहीं पर लगाना है। मैं तो इस वाले बटन को इन डिस्पेंसर के पीछे ही इनके मिडल वाले ब्लॉक में लगा देता हूँ गाइज, इधर से ही ना इसको ऑन ऑफ कर दिया करूँगा। अभी गाइज इस बटन से मुझको सारे ना डिस्पेंसर को एक साथ कनेक्ट कर देना है। सबसे पहले तो इन डिस्पेंसर के साथ ये जो रेड स्टोन की लेयर कनेक्ट है, इसके पीछे एक ब्लॉक का गैप छोड़कर हमको एक और रेड स्टोन की लेयर बिछानी पड़ेगी, क्योंकि आपको पता होगा कि इस बटन को दबाने से इसके अंदर से जो करंट निकलेगा ना वो 12-13 ब्लॉक रेड स्टोन तक आगे ही जाएगा गाइस, इसलिए ना हमको इधर रिपीटर भी लगाने पड़ेंगे ताकि सारे डिस्पेंसर के अंदर भी करंट जा सके। तो गाइस ये जो मैंने रेड स्टोन की लेयर अभी बिछा दिया गाइस, मुझको क्या करना है गाइस, इस वाली लेयर को ना मुझे इस डिस्पेंसर की रेड स्टोन लेयर के साथ कनेक्ट करना है। और अभी मुझे क्या करना है गाइस, इस वाली रेड स्टोन लेयर के मिडल में ना गाइस 6-7 ब्लॉक या 10-12 ब्लॉक आगे ना एक रिपीटर भी प्लेस कर देना है।
क्योंकि एक रेड स्टोन का करंट बारह तेरह ब्लॉक तक ही ट्रेवल करता है। अगर गाइज हमको उस करंट को आगे और पहुंचाना है तो गाइज हमको मिडल में ना रेड स्टोन रिपीटर लगाने पड़ते हैं। तो मैंने तो सात आठ ब्लॉक का गैप छोड़कर ही रिपीटर लगा दिए। गाइज हम ना आगे तक भी लगा सकते हैं, मतलब बारह ग्यारह ब्लॉक तक भी लगा सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है। और इस रिपीटर को लगाने के बाद रिपीटर के आगे के रेड स्टोन को डिस्पेंसर के साथ कनेक्ट कर देना है, तभी गाइज आगे के डिस्पेंसर कनेक्ट हो पाएंगे। तो चलो गाइज अभी ना अपने सारे डिस्पेंसर एक साथ एक ही बटन से कनेक्ट हो चुके हैं। अभी गाइज मैं आपको इस बटन को दबाकर दिखाता हूँ और गाइज देखना ये ना अभी सारे डिस्पेंसर एक साथ एक्टिवेट होंगे। ये देखो एक बटन दबाया और ये सारे के सारे डिस्पेंसर एक साथ कनेक्ट हो गए। अभी गाइज मेरे को क्या करना है, बस एक आखिरी काम बचा है कि इन सारे डिस्पेंसर के अंदर ना मुझको एक एक वाटर बकेट रखनी है, या फिर आप पानी की बाल्टी भी रख सकते हो। अगर वाटर बकेट नहीं रखना चाहते हो तो पानी की बाल्टी आसान पड़ जाएगी। गाइज अपना एक एक पानी की बाल्टी रख देना। अगर पानी के अंदर पानी नहीं है क्या नहीं, मतलब कि गाइज बाल्टी के अंदर पानी नहीं है तो आप ना हमारी नल पे से भी भरकर ले जा सकते हो। और मुझे माइनक्राफ्ट के अंदर पानी का समझ में नहीं आता, पानी का तो ऐसे समझो जैसे माइनक्राफ्ट के अंदर बिल्कुल फ्री ही हो, मतलब हमारी पृथ्वी पर सत्तर परसेंट जल है तो इसका ऐसे फ़ायदा उठाते हैं लोग। मैं तो बोलता हूँ माइनक्राफ्ट वालों को पानी महंगा कर देना चाहिए। फिर गाइज हमको पता है क्या करना पड़ेगा, अगर गाइज हमको एक दो बाल्टी भी पानी चाहिए होगा ना तो गाइज हमको बार बार ओशियन के अंदर जाना पड़ेगा, है ना गाइज। मज़ा आएगा, मतलब जब हम पानी के लिए भी मेहनत करेंगे ना तो हमको ना पानी की भी वैल्यू पता चलेगी। गाइज हम ना इसको भी स्टोर करके रखेंगे फिर। और फिर दूसरा आइडिया ये है कि पानी के बदले में ना फिर इंचेंटेड एप्पल को फ्री कर दें, फिर गाइज और भी ज़्यादा मज़ा आएगा। खैर छोड़ो, अगर मेरे आइडिया माइनक्राफ्ट वालों ने मान लिए तो दो दिन में कंगाल हो जाएंगे। मैं आइडिया ही ऐसे देता हूँ, उनको सड़क पे आना पड़ जाएगा। चलो गाइज इसी बात पर आपको एक कहानी और सुनाता हूँ कि एक बार क्या होता है ना कि कुछ होता ही नहीं है, फिर गाइज कुछ होता ही नहीं है तो कहानी ना वहीं पर ख़त्म हो जाती है। तो खेल ख़त्म, पैसा हजम। और इसी के साथ ना अभी अपना chorus fruit farm बनकर बिल्कुल ही रेडी हो चुका है। अभी गाइज हम इसको यूज कर सकते हैं, तो अभी ना मैं आपको इसको यूज कर कर दिखाता हूँ। और ये काफ़ी अच्छी चीज़ हुई कि मैंने ना फार्म को बनाने से पहले ही फार्म के अंदर कोरस फ्रूट के ट्री ग्रो कर दिए। अभी गाइज इनको ना मतलब ये ग्रो तो हो ही चुके हैं, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट तो नहीं हुए, कुछ तो अभी भी छोटे छोटे से ही हैं, लेकिन आगे वाले ना काफ़ी बड़े बड़े हो चुके हैं। और गाइज इनको ना मतलब फार्म को यूज करने से पहले ये जो ट्री गिरे हुए हैं ना गाइज, इन ट्री के ना हमको फ्लावर कलेक्ट करने काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, वरना गाइज हम आगे के कोरस फ्रूट कैसे ग्रो करेंगे इन फ्लावर के बिना। इसलिए गाइज मैं ना काफ़ी सारे फ्लावर भी तोड़ लेता हूँ। तो गाइज यही है अपने फार्म के दूरदर्शन, दूर से अपना फार्म ऐसा ही दिखता है। वैसे मैंने ज़्यादा बड़ा फार्म नहीं बनाया क्योंकि गाइज ये जो कोरस फ्रूट का ट्री होता है ना काफ़ी जल्दी ग्रो हो जाता है, इसलिए हमको बहुत बड़ा फार्म बनाने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि गाइज ये फटाफट ग्रो होते रहते हैं और गाइज हम ना इनको फटाफट दोबारा से लगाकर फटाफट से तोड़ सकते हैं। चलो ये फटाफट वाला काम मैं आपको फटाफट से करके दिखा देता हूँ। अभी मुझको बस इस बटन को दबा देना है और गाइज देखना बम बुदेसी अभी क्या होगा।
पानी निकला और अभी ये पानी सबको ले डूबेगा। और गाइस जितने ज़्यादा ट्री मतलब एक साथ टूटेंगे ना इस पानी से, देखो गाइस कितना ग्लिच हो रहा है। मतलब ये पानी आगे की तरफ तो बह गया, देखो गाइस आगे की तरफ तो बह रहा है लेकिन ग्लिच से ना दिख नहीं रहा। जाहिर सी बात है एकदम इतने सारे कोरस फ्रूट टूटेंगे तो गाइस लैग तो होगा ही। और लैग आप देखो कैसे गाइस गेम फ्रीज सा हो गया, मतलब आगे की तरफ बड़े बड़े पेड़ थे ना इसलिए गाइस आगे ज़्यादा लैग हो गया। अभी गाइस अब तो बस हो गया काम, बस ये कोरस फ्रूट के ट्री सारे टूट चुके हैं, जाकर अपनी चेस्ट के अंदर कलेक्ट हो जाएंगे। बस इतना सा ही सिस्टम है अपने इस फार्म के अंदर। अगर गाइस हमको इस फार्म को दोबारा यूज करना है तो गाइस हमको इसके अंदर फिर से ये कोरस फ्रूट के फ्लावर ग्रो कर देने हैं, जैसे ही इनके ट्री ग्रो हो जाएंगे हमको इनको फिर से हार्वेस्ट कर देना है। और गाइस कुछ कोरस फ्रूट ना फार्म के बाहर गिर गए, क्योंकि यार ये जो पेड़ है ना काफ़ी बड़े बड़े होते हैं, बाहर की तरफ भी निकले हुए थे कुछ पेड़। बाकी देखो यार कैसे किस तरीके से सारे कोरस फ्रूट टूट टूट कर आ रहे हैं। और गाइस सारे हॉपर के अंदर ना मुझे लगता है ना अभी कोरस फ्रूट भर गए होंगे। और अभी तो बस मुझे कुछ नहीं करना, या तो गाइस मैं इस चेस्ट के अंदर से सारे कोरस फ्रूट को ले जाऊँ और गाइस इनको ना पकाकर परपर के ब्लॉक बना लूँ, या गाइस मैं ना इसके नीचे ये नीचे ही एक स्मेल्टिंग सिस्टम बना दूंगा जिससे ये सारे कोरस फ्रूट इधर फार्म के नीचे ही स्मेल्ट होते रहेंगे। और गाइस मैं बाद में इनके ब्लॉक बना लूँगा और गाइस इनको स्मेल्टर के अंदर ले जाकर डालने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। बाकी तो गाइस अभी इस फार्म को दोबारा से यूज करने के लिए सबसे पहले तो इस वाटर सिस्टम को बंद करना पड़ेगा। तो हमको कुछ नहीं करना, जिस तरीके से बटन दबाया था उसी तरीके से दोबारा दबा देना है और ये पानी सारा फिर से डिस्पेंसर के अंदर चला जाएगा। अभी हम इस फार्म को दोबारा से यूज कर सकते हैं। हमने जितने भी कोरस फ्रूट के फ्लावर तोड़े थे उनको गाइस हमको इधर फिर से दोबारा से लगा देना है। तो इन्नी सी ही बात है, इस बात पे एक लाइक कर दो फटाफट से।